जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब दोस्तों? आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ, अगर आप माता काली की पूजा करते हो तो अपने घर के मंदिर में ये छह चीज़ें रखना शुरू कर दो। माता आपको दिखने खुद लग जाएगी, आपसे बात भी करेगी, आपको सही रास्ता भी दिखाएगी। अगर आप मान लो कल को किसी दुख परेशानी में हो या आपको कोई अंदरूनी ऐसी बातें हैं जो अंदरूनी आपको खा रही है, इन सभी चीज़ों से आपको माँ काली बचाएगी, आपको सही राह पर, सही रास्ते पर माँ काली चलाएगी। जब आप माता काली के मतलब पूजा में अपने घर में जब आप पूजा करते हो तो ये छह चीज़ें आप लोगों को अपने घर के मंदिर में रखनी है, ठीक है। और ये एक बार ही रखनी है, ऐसा नहीं है कि आप बार बार इसे रखते रहोगे। सिर्फ एक बार आपको ये चीज़ें अपने घर के मंदिर में रखनी है, फिर देखना माता आपको खुद ही दिखने लग जाएंगी, आपसे खुद ही बात करेंगी, आपको खुद ही सब चीज़ों के बारे में बताना शुरू कर देगी। आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, ना किसी से पूछने की ज़रूरत है। बस सिंपल तरीके से इन छह चीज़ों का इस्तेमाल करके आप अन्य देवी देवताओं को अपने घर में विराजमान कर सकते हैं। और जहाँ पर वो आपके घर में विराजमान हो गए तो आपको बुलाने की ज़रूरत ही नहीं है जीवन में। आप जब भी मन से याद करोगे वो देवी देवता आपके सामने आकर तुरंत प्रकट होगा। तो चलिए भक्तों, मैं आप सभी को पूरी जानकारी के साथ ही इस वीडियो में बताऊंगी, पर बताने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे करना चाहती हूँ। अगर आप लोग Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुँचे। अगर आप माता काली की पूजा करते हो तो अपने घर के मंदिर में ये छह चीज़ें रखना शुरू कर दो। माता आप लोगों को खुद दिखने लगेगी, आपसे खुद बात करेगी, आपके पास खुद चल के आएगी जब आप ये कार्य पहली बार करेंगे। तो देखिए आपको करना क्या है, जब मान लीजिए आप पूजा पाठ अपने घर में करते हैं तो जिस दिन आए आप लोग दोनों टाइम की पूजा पाठ करोगे, जो लोग पहले से करते हैं तो वो इस कार्य को कर सकते हैं तुरंत, और जो लोग एक दिन में दो टाइम की पूजा पाठ नहीं करते हैं तो जब वो ये कार्य करेंगे तो दो टाइम की पूजा करेंगे, सुबह की भी और शाम की भी। तो आपको छह चीज़ों का इस्तेमाल करना है। पहला तो देखो माता का श्रृंगार लो, ठीक है। दूसरी चीज़ माता का नारियल लो। तीसरी चीज़ आपको लेनी है खूनी जायफल, और चौथी चीज़ आपको लेना है एक हरा नींबू। पांचवी चीज़ आपको लेनी है सात लौंग।
और छठवीं चीज़ आपको लेनी है माँ काली के नाम से एक साबुत सुपारी, ठीक है। तो ये छः चीज़ें हैं जो नॉर्मल है, इन्हीं का इस्तेमाल आपको करना है, ज़्यादा कुछ नहीं करना है। अगर आप माता काली की पूजा पाठ तो वैसे ही करते हो, बस आपको अपने घर के मंदिर में ये छः चीज़ें का इस्तेमाल करके बस रखना है आपको, ठीक है। ज़्यादा कुछ नहीं करना है, जैसे जैसे मैं बता रही हूँ बस ध्यान से सुनते रहें। अब जैसे कि ये छः चीज़ें आपने ले ली, तो आपको करना क्या है, एक आपको ले लेना है काला कपड़ा, ठीक है। काला कपड़ा आप लोगों को वहीं पर मिल जाएगा जो दर्जी की दुकान होती है, जहाँ पर कपड़ों की सिलाई होती है। वहाँ से आप लोग काला कपड़ा लेकर आओगे और काले कपड़े में आप लोगों को ये जो नारियल दिख रहा है सामने, इस नारियल को आपको ऊपर से पूरा छील लेना है। मतलब इसके जितने भी बाल हैं सारे उतार लेने हैं। फिर उसके बाद आपको इस पर लाल सिंदूर से सातिया बना लेना है। और खूनी जायफल जो है वो आपको यहाँ जल्दी से मिलेगा नहीं, मैं बताऊँ कहाँ मिल सकता है। ये आपको या तो फॉर्चून की दुकान पे मिल सकता है या फिर ये आपको कहीं ऐसी जगह में मिल सकता है जैसे गांव होते हैं, ठीक है। तो आपको ये जो नारियल है ये तो आपको अलग से अपने घर के मंदिर में रखना है, ठीक है। और बाकी जो सिंगार है, नींबू है, लौंग है, खूनी जायफल है, ये सब चीज़ आप लोगों को काले कपड़े में रखनी है, माँ काली का, भगवान शिव का नाम लेके। अब आप मान लो जब आप ये कार्य करोगे तो कब करोगे वो तो मैंने आपको बता ही दिया है, लेकिन इसका समय मैंने आपको अभी नहीं बताया है। तो ये कार्य आपको दोपहर के तीन बजे करीब करना पड़ेगा। जी हाँ भक्तों, आप जो भी समय सुन रहे हैं बिल्कुल सही समय है। तीन बजे के समय आपको ये कार्य करना है और इसमें आपको कोई पापड़ नहीं बेलने, कुछ नहीं करना, बस जैसे जैसे मैं बता रही हूँ वैसे ही आपको फॉलो करना है। काले कपड़े में ये सारी चीज़ें रख के आप इसको या तो अपने घर के मंदिर में रखें। अब मान लो आपका घर का मंदिर छोटा है या कोई भी दिक्कत है, मान लो कोई जीव वीव आपके मंदिरों में है पहली ऑलरेडी, चींटियाँ भी हो रही हैं, कॉकरोच भी हैं, इस तरह के जीव अगर आपके मंदिर में हैं तो आप इसे मंदिर में ना रखें, क्योंकि चींटियाँ जो होती हैं जब इन चीज़ों पे लगती हैं तो वो सारा इनको बेकार कर देती है, खोखला कर देती है। अब जब मान लो आपका मंदिर अच्छा है, बड़ा है, तो आपके पास जगह है और ऐसे भी कोई जीव आपके मंदिर में नहीं है तो आप इसे मंदिर में रखो। अगर मान लो आपके मंदिर में जीव है तो आपको इसे कहाँ रखना है, कहीं ऐसी जगह में रखना है जैसे आपकी अलमारी हो, वहाँ रख दो माँ काली का नाम लेके, ठीक है। मतलब आपको इसे एक सेपरेट जगह में रखना है जहाँ पर इसे कोई ना तो देखे ना कोई छेड़े। जब किसी को ये दिखाई नहीं देगा तो छेड़ेगा भी कोई कैसे। तो इस तरीके से इन चीज़ों का इस्तेमाल करके आपको देखना खुद आप, माता आप लोगों को कितनी बार दिखेंगी, करोड़ों बार दिखती रहेंगी, वो भी हकीकत में भी कभी-कभी सपने में भी। हर तरीके से माँ काली आपको दिखने शुरू हो जाएंगी। और जब माँ काली आपको दिखे करेगी, जब जब दिखेंगी तब तब आप उनसे जो भी चीज़ मांगेंगे, कुछ भी मांगो, चाहे फिर अपने लिए मांगो या अपने घर परिवार के लिए मांगो, किसी के लिए भी मांगो, जब आप माता से कुछ भी मांगोगे वो चीज़ आपको तुरंत मिलने लगे करेगी। क्योंकि सबसे बड़ी जो शक्ति है वो इसी कार्य को करने से मिलती है। जितने भी लोग हैं माँ काली की पूजा पाठ करते हैं और माता उनको दिखती नहीं है, माता के दर्शन नहीं होते, माता से बात नहीं होती, माता उन्हें कुछ भी चीज़ के बारे में नहीं बताती। तो ये भी जो वीडियो है उन्हीं भक्तों के लिए है। अब उनको बिल्कुल निराश नहीं होना है। ये जो मैंने कार्य बताया है, इस कार्य को करके वो किसी भी देवी देवता को अपने घर में विराजमान कर सकते हैं। जिस घर में देवी देवता विराजमान होते हैं वहीं उसी घर में देवी देवता खुद आते हैं। अब जैसे मान लो आप लोग ये कार्य कर लोगे, ठीक है, तो जैसे ही आप ये कार्य करोगे तो आपको जीवन में कभी भी माँ काली को या जिस देवी देवता की आप पूजा पाठ करते हो किसी को भी बुलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। अगर मान लो आप देवता को देखना चाहते हो, देवता के दर्शन करना चाहते हो, उनसे बात करना चाहते हो, तो आपको ये कार्य जो है करना ऐसी है, लेकिन देवता की कार्य में पूजा में आपको श्रृंगार नहीं चढ़ाना है, ठीक है। तो इस तरीके से आप एक बार इस कार्य को करके देखो मेरे कहने से, और मैं आपको गारंटी के साथ बता देती हूँ माँ काली आप लोगों को दिखने भी लगेगी, आपसे बात भी करेगी, आपको सही रास्ता भी दिखाएगी। तो चलिए भक्तों, मैंने आपको अच्छे से समझा दिया। अब हम आपसे फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय।